हेलो दोस्तों, BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम दो ऐसे दिग्गज शेयर से रिलेटेड बातें करने वाले हैं जो कि पूरे पेंडेमिक में पूरे पेंडेमिक में चले नहीं है। ऐसे बहुत सारे शेयर है, बट वो दो शेयर एक पर्टिकुलर इंडस्ट्री से रिलेट करते हैं और फॉरेन इन्वेस्टर्स ने उसमें अपनी हिस्सेदारी बढ़ा ली है। ओके, ये दिसंबर, सितंबर, दिसंबर क्वार्टर में, क्योंकि उन्हें पता है कि आने वाले टाइम में मतलब 2020 में तो एटलीस्ट सब कुछ उनका भी ओपन हो जाएगा, अ, उनकी इंडस्ट्री चलने लग जाएगी और फिर आपको एक अच्छा खासा रिटर्न्स मिलता हुआ नजर आएगा। तो उसी से रिलेटेड बातें करने वाले हैं, तो वीडियो की तरफ चलते हैं। पर बिफोर that आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप हमारे चैनल BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR, जो हम सबका चैनल है, इसे सब्सक्राइब करें, शेयर करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाइए ताकि इस चैनल को ग्रो होने में और भी आपकी, आ, आपकी सहभागिता हो और ये चैनल और भी ज़्यादा ग्रो हो। इसके अलावा और मैंने बहुत सारी वीडियो परसों के दिन बनाई थी आईआरसीटीसी से रिलेटेड, उसे देख लीजिएगा। आई इपका लैबोरेटरी से रिलेटेड बनाई है, एज वेल एज ये एक शेयर है, इससे रिलेटेड वीडियो बनाई है। ओके, आप देखिए, ये अच्छी अच्छी वीडियोज़ है और यही शेयर है जो आपको आगे चल के मल्टी बैगर रिटर्न दे सकते हैं। और इसके अलावा मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में दो लिंक है, एक Angel Broking का है, फ्री में आपका डीमैट अकाउंट ओपन हो जाएगा अगर आप यहाँ पर मेरे इस लिंक से आप क्लिक करते हो। और एज वेल एज एक श्री राम जन्मभूमि के जो मंदिर बन रहा है उसके डोनेशन से रिलेटेड है, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो फ्री आप, अ, उसी वेबसाइट पर चले जाएंगे, इन्हीं की खुद की वेबसाइट है। ओके, और आप वहाँ पर जाके अपनी इच्छा अनुसार डोनेट कर सकते हैं, दान दे सकते हैं और राम मंदिर बनाने में हेल्प कर सकते हैं। तो आइए वीडियो की तरफ चलते हैं। तो जिस शेयर से रिलेटेड बातें कर रहा हूँ, पहले बात बता देता हूँ, ये है PVR और INOX। ओके, तो ये दो शेयर से रिलेटेड बातें होने वाली है। तो PVR और इनके बीच की बातें क्यों करने वाला हूँ, तो आपको बताना चाहता हूँ कि ये दो शेयर ऐसे शेयर है जो अभी भी नहीं चले हैं। ऐसे तो बहुत सारे शेयर है, बट स्टिल ये शेयर उन शेयरों में आते हैं जो अभी तक चले नहीं है। क्योंकि अगर हम यहाँ पर वन ईयर का चार्ट पैटर्न देखते हैं तो कभी ये इक्कीस सौ बाईस सौ रुपये पे ये शेयर चलता था। ओके, और ये सेवन हंड्रेड कुछ पे आया भी था और इसके बाद अभी भी लगभग अट्ठाईस से तीस परसेंट नीचे चल रहा है ये। और अगर हम बात करें ये कितने पे आया था, तो ये लगभग सेवन थर्टी टू इसका फिफ्टी, सात सौ पाँच रुपये इसका फिफ्टी टू वीक लो है, देख लीजिए। ओके, और यही दो हज़ार छियासी जो इसका है, ये फिफ्टी टू वीक हाई है इसका। तो इसलिए मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये शेयर बहुत जल्दी आपको धमाल करते हुए मिलेंगे, क्योंकि फॉरेन इन्वेस्टर और DIIS इन दोनों ने ही अपनी इन दोनों शेयरों में सहभागिता बढ़ा दी है, मतलब पार्टनर, अ, अपना शेयर होल्डिंग पैटर्न बढ़ा दिया है, जो कि मैं आगे दिखाने वाला हूँ। और ये शेयर जो शेयर है बहुत बेहतरीन शेयर है। ओके, आप यहाँ पर देख सकते हैं, अ, इसका चार्ट पैटर्न किस तरीके से वॉलेटाइल जरूर है। ओके, नो डाउट वॉलेटाइल है, बट ये इंडिया में एक एक तरीके से एक केवल एक दो ये शेयर ही है जो मोनोपोली क्रिएट करते हैं इस पूरे बिजनेस में। आप देखिए देख ही रहे होंगे कि अभी तक ओपन नहीं हुए हैं, पूरे ऑपरेशनल है नहीं PVR और INOX. जब ये पूरी तरीके से ऑपरेशनल हो जाएंगे और जैसे कि बात मैं बताऊं तीन चार महीने और शायद लगेंगे, ओके, क्योंकि वैक्सीन हमारे देश में दी जा रही है और तीन चार महीने भी नहीं लगे, पूरा महीने पूरा साल भी लगता है और आपको साल में तीस परसेंट रिटर्न मिल जाते हैं, तो क्या बुरा है। मुझे तो तीस परसेंट रिटर्न के लिए बड़े-बड़े इन्वेस्टर बस चाहते हैं कि तीस परसेंट इन्वेस्ट रिटर्न मिल जाए, दे आर हैप्पी, क्योंकि उन्हें पता है कि तीस परसेंट रिटर्न्स का मतलब क्या होता है। तो इस शेयर की तरफ नज़रें बना के रखना काफ़ी बेहतरीन शेयर है और बहुत जल्दी ये PVR और INOX, INOX जैसे ये शेयर है भागने वाले हैं। आप देख सकते हैं फिफ्टी टू वीक लो और लगभग तेईस परसेंट की यहाँ पर, यहाँ पर डिलीवरी बेसिस पे शेयर्स उठाए भी गए हैं एक लाख लगभग सत्तर हज़ार के आसपास। और बताना चाहता हूँ कि ये शेयर काफ़ी दिग्गज शेयर तो है ही है, ओके, इसमें कोई डाउट वाली बात नहीं है। और ये यहाँ पर देखें तो देखिए अभी नौ, नौ जुलाई दो हज़ार बीस में राइट इशू भी लाया, डिविडेंड भी कंपनी देती आई है हर साल दो सत्रह अठारह उन्नीस बीस हर बार आपको डिविडेंड से देती है। और ये अपने सेक्टर में ओके सबसे दिग्गज स्टॉक ये, ये माना जाता है PVR. अगर इसकी कुछ फाइनेंशियल्स की बात कर लें तो यहाँ पर देख सकते हैं स्मॉल कैप कंपनी में ही आता है ये अभी तक, ओके। और इन्होंने अभी पिछले कुछ टाइम में, पिछले क्वार्टर में भी अपनी हिस्सेदारी कम करी है। कम करने के पीछे रीज़न क्या है, क्योंकि ये जब ये एक बार ओपन कर, करेंगे ना तो इनके पास पैसा इतना होना चाहिए कि ये जब ओपन करे तो अच्छी तरीके से ये मार्केट को दोबारा उसी लेवल पे कैच कर पाए, उसी लेवल पे क्रैक कर पाए जहाँ पर वो कभी हुआ करते थे, मतलब आज से सात नौ दस महीने पहले जहाँ पर ये सब कुछ हुआ था। बट फिर भी अभी नेगेटिव में ही चल रहे हैं, बट नेगेटिव में भी कहाँ पर घटता हुआ ही आपको नजर आएगा। यहाँ पर मार्च में टू ट्वेंटी सिक्स, सॉरी जून में टू ट्वेंटी सिक्स में नेगेटिव में प्रॉफिट था, फिर और कम हुआ, फिर और कम हुआ, तो धीरे धीरे जैसे जैसे ओपन होता जाएगा ये सब चीज़ बढ़ती हुई आपको नज़र आ जाएगी। तो देखिए रिजर्व्स कंपनी ने अभी और बढ़ा के रख लिया, लगभग तेरह सौ चौदह करोड़ रुपए की यहाँ पर रिजर्व्स कंपनी ने रख रखे हैं, क्योंकि उन्हें पता है ये रिजर्व्स की कितनी ज़रूरत पड़ने वाली है आगे के टाइम में। बोरोइंग की बात करें, कंपनी का बोरोइंग देखिए बढ़ चुका है नो डाउट, बट जैसे ही ओपन होगा लोग दोबारा बाहर जाना शुरू करेंगे, मूवीज़ देखना शुरू करेंगे, हर सैटरडे संडे जो वीकेंड पे लोग जाते हैं मोस्टली वहाँ पर जाना शुरू करेंगे, तो आपको अच्छा खासा रिटर्न मिलता हुआ नजर आएगा। इन्वेस्ट में इन्वेस्टमेंट कंपनी ने आ, थोड़ा घटता ही हुआ नजर आया, दो करोड़ के आसपास है अभी, और कैश इक्विवेलेंट भी थ्री सेवेंटी टू करोड़ रुपए का इन्होंने रख रखा है। तो अभी अगर बात करें यहाँ पर जो मेन बात मैं बताने वाला हूँ प्रमोटर्स की होल्डिंग। प्रमोटर्स ने देखिए यहाँ पर क्वार्टर में थोड़ी थोड़ी अपनी हिस्सेदारी यहाँ पर जून के बाद से देखिए सितंबर में पॉइंट कुछ परसेंट की बढ़ाई है, ओके। और अगर बात की जाए फॉरेन इन्वेस्टर्स, तो देखिए फॉरेन इन्वेस्टर्स ने अपनी हिस्सेदारी बढ़ाती हुई नजर आई है, जहाँ पर सितंबर में 34.6% था, वहीं पर ही लगभग 4% की हिस्सेदारी बढ़ा दी है यहाँ पर फॉरेन इन्वेस्टर्स ने, क्योंकि उन्हें पता है कि क्या होने वाला है आगे के टाइम पे और PVR INOX भागने वाले हैं। और DIIs की बात की जाए तो DIIs ने यहाँ पर 4% की घटा दी है अपनी परसेंटेज, और वहाँ पर 4% उन्होंने फॉरेन इन्वेस्टर ने खरीद लिया और यहाँ पर पब्लिक बनी हुई है क्योंकि उन्हें भी पता है। तो इस शेयर में अगर आपको बाय ऑन डिप्स का मौका मिलता है, जितना गिरता हुआ मिलता है तो एक एक दो दो शेयर खरीदते रहिए खरीदते रहिए, ये आपको अच्छा खासा रिटर्न देते जाएगा। इसके अलावा एक दूसरा शेयर जो है INOX लेज़र, तो ये भी शेयर उसी दिग्गज उस कंपनी आप PVR के बाद लोग INOX में ही जाने को पसंद करते हैं और इसकी जो टिकट्स भी होती है काफ़ी थोड़ी बहुत PVR के अकॉर्डिंग कम ही आपको मिलती है। और यहाँ पर अगर हम देखें तो ये शेयर लगभग 342 तक गया था, फिर उसके बाद यहाँ पर फिर दोबारा गिरावट आनी शुरू हुई है। तो जैसे जैसे ये शेयर गिरता है तो आप थोड़ा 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 माल उठा सकते हैं। ओके, यहाँ पर ये आपको अच्छा खासा रिटर्न दे सकता है। यहाँ पर आप देखिए ये वॉलेटाइल है क्योंकि ये स्मॉल कैप कंपनी है, बट स्टिल ये अच्छा खासा परफॉर्मेंस देती हुई आपको नज़र आ रही है। और इसका जो 52 वीक हाई था अगर हम देखें तो पाँच सौ ग्यारह रुपये थे था और तीन सौ अट्ठाईस रुपये पे ये शेयर अभी भी चल रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर हम यहाँ पर देखें पचास परसेंट की डिलीवरीज देखिए, अड़तालीस परसेंट की डिलीवरीज उठाती हुई देखिए गई है। 52 वीक हाई लो देख सकते हैं 158, हाई 511 फरवरी में था। एज वेल एज अगर हम बात करें ये शेयर, तो ये शेयर भी देखिए दो हज़ार उन्नीस में एक रुपये का डिविडेंड भी दिया है। और अगर कोई बात करें अच्छी खासी प्रमोटर्स की होल्डिंग है 47.38, जिसमें से कोई भी शेयर इनका गिरवी नहीं है। अगर बात की जाए यहाँ पर दोबारा वही अगर मैं आपको बता दूँ तो बहुत छोटी कंपनी है, स्मॉल कैप कंपनी है, तीन हज़ार छः सौ निन्यानवे करोड़ रुपए का मार्केट कैपिटल है। और अगर हम बात करें यहाँ पर आ, सेल्स की, तो देखिए सेल्स घटती हुई ऑब्वियसली कम आ, कमी होती हुई नज़र आएगी और, और भी ज़्यादा कम होती हुई नज़र आ रही है हमें यहाँ पर सेल्स और प्रॉफिट यहाँ पर। और अगर हम यहाँ पर देखते हैं ईपीएस, तो ईपीएस तो देखिए यहाँ पर दो हज़ार मार्च दो हज़ार बीस में point one point four six का चल रहा था और अभी तो माइनस थर्टी का चल रहा है। तो इस शेयर को एक्यूमुलेट करने का अच्छा खासा टाइम है। अगर आपको नीचे मिलता है तो बाय ऑन डिप्स कर करके इस शेयर को भी खरीद सकते हैं, क्योंकि जिस तरीके एक बार एक बार शुरू हुआ थिएटर वगैरह तो ये शेयर आपको भागते हुए नजर आएंगे। अच्छी खासी देखिए यहाँ पर रिजर्व्स है चार सौ फोर सेवेंटी नाइन करोड़ रुपीज़ की। बोरिंग ऑब्वियस सी बात है, कंपनी के पास बोरिंग तो बढ़नी ही है, जहाँ पर थोड़ी सी बोरिंग थी 2020 में बोरिंग बढ़ती हुई नजर आई है just because of pandemic. But जैसे जैसे ये सब कुछ ओपन होना शुरू हो जाएगा, ऑपरेशन होना शुरू हो जाएगा इनका, तो ये अच्छा खासा आपको भागते हुए शेयर नज़र आएंगे और अच्छा खासा मल्टीबैगर रिटर्न्स भी देते हुए नजर आएंगे। मतलब 30-40% के रिटर्न्स जो इनके 50 अभी भी लो चल रहे हैं वहाँ पर आपको नजर आएंगे। और 87 करोड़ रुपीज़ का कैश इक्विवेलेंट भी कंपनी के पास है। ऑपरेशनली एक्टिव जो कैश फ्लो है वो भी 474 करोड़ रुपीज़ का है। अगर हम बात करें प्रमोटर्स की होल्डिंग की, तो देखिए प्रमोटर्स ने थोड़ी सी अपनी मतलब 3-4% की हिस्सेदारी यहाँ पर घट पिछले क्वार्टर में घटाई है, बट वो घटाने के पीछे रीज़न क्या है, कैश का रेज करना, क्योंकि आगे चल के ये कैश ही इनको अपने बिजनेस चलाने में मदद करेगा। और फॉरेन इन्वेस्टर देख लीजिए, यहाँ पर भी दो परसेंट की हिस्सेदारी फॉरेन इन्वेस्टर्स ने बढ़ाई है। DIIS ने भी इसमें देखिए बड़ा हिस्सेदारी बढ़ती हुई नजर आई है, लगभग एक परसेंट की। पब्लिक की बात करें, पब्लिक ने थोड़ी सी अपनी हिस्सेदारी यहाँ पर घटा दी है, बट स्टिल पब्लिक भी अच्छे खासे लेवल पर यहाँ पर लेके बैठी हुई है। तो इसलिए ये शेयर काफ़ी बेहतरीन शेयर्स है, इनकी तरफ नज़र बना के रखना। ओके, और बाय ऑन डिप्स मिलता है तो इसे खरीदते रहना। और जैसे जैसे यहाँ पर न्यूज़ आती रहती है तो देखिए शेयर जंप मारता रहता है। जैसे दो, दो वीक पहले आई थी कि आ, पूरी ऑपरेट एट हायर कैपेसिटी, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोग वहाँ पर जा सकते हैं थिएटर में। तो जैसे जैसे न्यूज़ आती जाती है गवर्नमेंट की तरफ से तो शेयर में देखिए चार परसेंट और तीन परसेंट भागता नजर आता है। तो इसलिए बाय ऑन डिप्स करके ये शेयर खरीदते रहना और कोई भी पोजीशन बनाने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र की हेल्प जरूर ले लेना। ओके, ये वीडियो केवल नॉलेजेबल पर्पज़ से था और आप हमारे इस channel BOSSOFINDIANSHAREBAZAAR को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए, बेल आइकन को भी हिट करिए, हमारे इस वीडियो को लाइक कमेंट शेयर करिए और हमारे इस चैनल को ग्रो करने में हमारी मदद करिए। So thank you so much, God bless.